Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। In today's VIDEO LEC we will solve multiple choice question test number 67 on topic FLUID FLOW. तो FLUID FLOW के जो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है फ्रॉम फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग, और उसमें से हर बार अलग अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लाइक GPAT है, NIPER है, ड्रग इंस्पेक्टर है, PHARMACIST, पीएचडी के एंट्रेंस एग्जामिनेशन, सभी के अंदर जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस ये टॉपिक में से पूछे जाते हैं। तो ये MCQ TEST number 67 के अंदर कुछ ऐसे ही मोस्ट आईएमपी क्वेश्चंस को हम डिटेल में सॉल्व करेंगे with proper solution and the explanation. तो शुरू करते हैं आज के लेक्चर में। EXPERT LECTURE by Amar sir, Mr Amar M Raval, B Pharm M Pharm in PHARMACEUTICS, PhD pursuing ASSISTANT PROFESSOR and founder of PHARMAROCKS, pursuing the PhD from Gujarat Technological University, Ahmedabad, Gujarat. So thank you friends for being in a 1 lakh family of PHARMAROCKS. Be updated with pharma knowledge, subscribe करिए चैनल, प्रेस करिए बेल आइकॉन, एक्सेस करिए study material, test series and VIDEO LEC on app PHARMAROCKS. तो अफोर्डेबल प्राइस में ONLINE TEST SERIES की जहाँ पे proper solution, explanation, result analysis, ranking system सभी की फैसिलिटीज़ आपको मिल जाएंगी PHARMAROCKS की ऐप पर। तो टेस्ट नंबर 67 है FLUID FLOW, सब्जेक्ट PHARMACEUTICS और कोर सब्जेक्ट रहेगा फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग की। जैसे जो अलग-अलग हम यूनिट ऑपरेशंस पढ़ते हैं कि साइज रिडक्शन है, सेपरेशन, मिक्सिंग, इवापोरेशन, क्रिस्टलाइजेशन, वैसे ही जो ट्रांसफ़र की बात हम सीखते हैं कि हीट ट्रांसफ़र है तो ट्रांसफ़र ऑफ हीट, ऐसे ही ट्रांसफ़र ऑफ फ्लूइड की जो है FLUID FLOW की जो फ्लो होता है फ्लूइड्स का, उसके रिलेटेड पूरा जो एक फ्लूइड मैकेनिज्म्स होता है, तो उसी के बारे में जो टॉपिक है काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि MCQ बहुत बार पूछे गए हैं अलग-अलग। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। Flow of fluids in pipes, laminar and turbulent flow, follow which of the following theorem. कि यहाँ पे बात है थियोरम्स की कि जो किसी भी पाइप के अंदर, कि समझो कि यहाँ पे कोई हम पाइप ड्रॉ कर रहे हैं तो पाइप के ऑलवेजली दो एंड तो होगे ही, कि एक एंड ये वाला ए एंड है और ये बी एंड है, तो ये ए से बी एंड की ओर फ्लूइड जो है ये पाइप के अंदर हो रहा है फ्लो।
तो फ्लूइड जब फ्लो होता है किसी भी पाइप के अंदर, तो चाहे वो लेमिनार एंड टर्बुलेंट फ्लो है, तो वो कौन से थियोरम को फॉलो कर, करेंगे। ऑप्शंस दिए हैं Bernoulli's theorem, Fourier's law, Rittinger's theorem और बॉन्ड्स थियोरम। तो काफ़ी मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन हम कह सकते हैं ये मोस्ट आईएम की, बिकॉज कि ये थियोरम टाइप के जो क्वेश्चन है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस एग्जामिनेशन के लिए। और यहाँ पे तो बात है फ्लो ऑफ फ्लूइड्स की, कि FLUID FLOW के अंदर जो पाइप में से कोई भी लिक्विड फ्लो होगा तो वो कौन से मैकेनिज्म को फॉलो करेगा, कौन से थियोरम को फॉलो करेगा। तो उसका सही आंसर है option number first, Bernoulli's theorem. Very very most IMP, ये खास अच्छे से याद रखिए, बर्नौलीज थियोरम। तब समझते हैं उसका एक्सप्लेनेशन। तो वेलोसिटी फ्लो की समझे किस तरह से, यहाँ पे v1 है, यहाँ पे भी फ्लो वेलोसिटी v1 है, तो कांस्टेंट फ्लूइड वेलोसिटी रहेगी बिकॉज यहाँ पे डायमीटर हम चेंज नहीं कर रहे हैं, जबकि यहाँ पे देखिए increase the fluid velocity because of आगे जाके ये डायमीटर काफ़ी नैरो हो रहा है। तो यही सब जो फ्लूइड जब फ्लो होता है पाइप में से किसी भी जगह पे वो फ्लो होता है कोई भी फ्लूइड, तो उस वक्त वो फॉलो करता है ऑलवेज बर्नौलीज थियोरम। तो ये आपको पॉइंट हमेशा जो है वो अच्छे से याद रखना है। When the principle of the law of energy is applied to the flow of fluids, applied the flow of fluids, the resulting equation is Bernoulli's theorem. फिर से समझिए कि when the principles of the law of energy, कि एनर्जी के जो लॉज होते हैं उसको हम अप्लाई करते हैं जब FLUID FLOW के अंदर, तो उसके कारण जो इक्वेशन बनता है उसको हम कहते हैं बर्नौलीज थियोरम। कि consider a pump working under the isothermal condition between point A and point B. यहाँ पे समझो कि हम पॉइंट ए कहते हैं और यहाँ पे पॉइंट बी है। तो कंसिडर ए पंप कि यहाँ पे एक पंप वर्क कर रहा है फ्लो को, फ्लूइड को फ्लो करवाने के लिए। तो बर्नौलीज थियोरम ये रहेगा कि in a steady state, in a steady state the total energy, the total energy per unit mass consist of pressure, kinetic and potential energies are constant.
कि in steady state total energy per unit mass consist of pressure, kinetic energy, kinetic and potential energies are constant. तो काइनेटिक एनर्जी का यहाँ पे इक्वेशन दिया है U square by two G and pressure energy P A divided by rho A into G. तो रो रहेगी वो डेंसिटी, पी जो है वो प्रेशर, ए जो लिखा है मतलब कि ए पॉइंट की ओर, अगर बी पॉइंट होगा तो बी पॉइंट की ओर का वो प्रेशर। यहाँ पे सेंटर में कोई पंप की ये पंप को यूज करके आप फ्लूइड को प्रेशर से किस ए पॉइंट से लेकर बी पॉइंट तक उसको प्रेशराइज करके आप ऊपर की ओर उसको फ्लो करवा सकते हैं। कि समझो कि हाइट बी जो हाइट पे है, ए पॉइंट नीचे, तो नीचे से ऊपर की ओर हम ये फ्लूइड को ले जा रहे हैं। तो जब स्टेडी स्टेट होता है तो जो टोटल एनर्जी होती है per unit mass, it consist of pressure, kinetic and potential energies are constant. उनकी जो kinetic energy, pressure and potential energies जो है वो रहती है कांस्टेंट, की जो कहता है बर्नौलीज थ्योरम। आगे सॉल्व करते हैं question number two, for the viscosities find out the true one. तो P Q R and S pattern का जो क्वेश्चन है पी क्यू आर एस कि viscosity is a measure of fluid resistance to flow. कि फर्स्ट पॉइंट यहाँ पे ये दिखा है कि viscosity is a measure of fluids resistance to flow. Second point दिया है कि fluid with large viscosity, fluid with large viscosity resist the motion because its molecular makeup give its lot of internal friction. Options दिया है a fluid with low viscosity flow easily because its molecular makeup result in very little friction when its motion, और viscosity describe the internal friction of the moving fluid. तो यहाँ पे से हमें चार अलग अलग पी क्यू आर एस के ऑप्शंस दिए हैं। लार्ज विस्कोसिटी का स्टेटमेंट है, लो विस्कोसिटी उसके डेफिनेशन है। तो चार अलग अलग हमारे पास ऑप्शंस है कि किसी में ये है कि पी ट्रू है तो पी क्यू ट्रू है तो आर फॉल्स है, एस ट्रू है, किसी में क्यू फॉल्स है, किसी में पी एंड आर फॉल्स है, और एक ऑप्शन ऐसे कि जिसके अंदर चारों ऑप्शन ट्रू बताए गए हैं। तो ऐसे जब P Q R S pattern के क्वेश्चन होते तो आपको जल्दबाजी नहीं करनी होती, अच्छे से आराम से चारों पॉइंट को समझना होता है और फिर आपको लगे कि ये कोई से ये वाला कोई गलत लग रहा है तो आजमा कर देखना चाहिए कि क्यू यहाँ पे फॉल्स दिया है तो आप देखो कि Q a fluid with low viscosity, तो ऐसा कह रहा है कि विस्कोसिटी जब लो होती है कि कम विस्कस मटेरियल है तो फ्लो इजीली हो जाता है। तो ये लॉजिकली तो सही बात है कि जब विस्कोसिटी कम होती है, जैसे कि वाटर की विस्कोसिटी कम है तो इजीली फ्लो हो जाता है, और जब लार्ज विस्कोसिटी की जैसे कोई ग्लिसरीन है तो ग्लिसरीन है, कोई ऑयल्स है ऐसे कि जिसकी विस्कोसिटी ज़्यादा है, तो उस वक्त उनको फ्लो करवाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है because lots of internal friction, जबकि लिटिल फ्रिक्शन इन वाटर। तो ये सेंटेंस हमें सही लग रहे हैं तो सही आंसर हो सकता है D P Q R S, कि पी भी सही है, क्यू आर एन एस। तो यहाँ पे जैसे हमने ये क्वेश्चन सॉल्व किया, ऐसे आराम से आपको सोचने होंगे सभी क्वेश्चन, सभी के पीछे थोड़ा अपना लॉजिक लगाना होगा, फिर आपका साथ में नॉलेज भी इंपॉर्टेंस है, और इस तरह से ये P Q R S pattern का क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हैं। तो इसका एक्सप्लेनेशन हम देखें तो सेम ही पॉइंट है चारों की विस्कोसिटी, कि विस्कोसिटी जो डेफिनेशन है कि it is a measure of resistance to flow, कि जो भी फ्लूइड जब फ्लो होता है तो उसके अंदर जो रेजिस्टेंस, उस जो उसकी विस्कोसिटी के कारण जो रेजिस्टेंस डेवलप होता है या फिर रेजिस्टेंस हमें लगता है फ्लो के अंदर, कि जब फ्लूइड फ्लो हो रहा है और उसके रेजिस्टेंस के कारण वो ज़्यादा देर तक फ्लो नहीं कर पाता या फिर ऑटोमेटिकली उसका जो फ्लो डिक्रीज होता है, तो वो है उसकी विस्कोसिटी के कारण। तो जब विस्कोसिटी ज़्यादा होगी, हायर होगी, लार्ज विस्कोसिटी होगी, तो रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा और रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा तो फ्लो डिक्रीज होगा because of lot of internal friction. उससे कंप्लीटली रिवर्स लो विस्कोसिटी होगी तो फ्लो इजीली होगा, फास्ट होगा, because molecular makeup result in very little friction. और चौथा पॉइंट था कि viscosity describe the internal friction of the moving fluid की जब इंटरनली फ्रिक्शंस लगते हैं मॉलिक्यूलर बॉन्डिंग्स के कारण, मेकअप्स के कारण, तो वो तो विस्कोसिटी का जो सिंबल है तो वो कहा जाता है, ऐसे हम ईटा लिखते हैं। समझो कि इंग्लिश का समझो कि आप एच लिखते हो और फिर नीचे थोड़ा सा ऐसा करते हो तो ये सिंबल बनता है विस्कोसिटी के लिए। क्वेश्चन नंबर थ्री है the flow of fluid through a pipe can be viscous और turbulent and it can be determined by which number? Boltzmann number, Avogadro number, Frederick's number और रेनॉल्ड्स नंबर। तो ये भी very very most IMP question कि जब फ्लूइड फ्लो होता है तो वो कौन सा टाइप का फ्लो है, विस्कस है, टर्बुलेंट है, तो वो कौन से नंबर से डिसाइड होगा फ्लूइड मैकेनिक्स, फ्लूइड मैकेनिक्स के अंदर, तो वो होगा रेनॉल्ड्स नंबर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रेनॉल्ड्स नंबर की जो आर ई लिखा जाता है, R E that means a Reynolds number. तो रेनॉल्ड्स नंबर में यहाँ पे देखिए आर ई मतलब कि रेनॉल्ड्स नंबर है, रो की डेंसिटी ऑफ फ्लूइड, V मतलब कि वेलोसिटी ऑफ फ्लूइड, कि जब फ्लूइड किसी पाइप में फ्लो हो रहा है, फिर वही पाइप का डायमीटर की जो कैपिटल डी, और जो म्यू है dynamic viscosity of fluid, dynamic viscosity of fluid. तो अब देखिए कि लैमिनार फ्लो कहा जाता है जब कि रेनॉल्ड्स नंबर की वैल्यू लेस देन होती है 2000, कि रेनॉल्ड्स नंबर आप फाइंड करते हो और उसकी वैल्यू समझो कि आपको मिलती है लेस देन 2000, तो वो लैमिनार फ्लो कहा जाता है। अनस्टेबल फ्लो की जब 2000 या 4000 के बीच में वैल्यूज रहती है, कि 2000 और 4000 के बीच में वैल्यूज है तो अनस्टेबल, और जब 4000 से ज़्यादा वैल्यू होती है तो वो कहा जाता है turbulent flow. Normally Reynolds number greater than 4000 for flow in most piping system. कि अच्छे प्रेशर जब डेवलप होके जो पाइपिंग सिस्टम तैयार होती है तो उसमें टर्बुलेंट फ्लो होता है कि जिसका रेनॉल्ड्स नंबर आपको मिलता है ग्रेटर देन 4000। तो most IMP question Reynolds number, बहुत बार एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चंस पूछे गए, तो अच्छे से ये पॉइंट याद रखिए। This is your priority, खास आपकी रिकॉर्ड बुक के अंदर यहाँ से लिख लें। Question number 4, uh, which is used for the measurement for small pressure difference, uh, used in manometers? Benzene, acetone, alcohol और PEG. Question है कि स्मॉल प्रेशर डिफरेंस, कि प्रेशर डिफरेंस जब काफ़ी स्मॉल हो, is use for measurement of small pressure difference in manometers. कि जब मैनोमीटर की जो हम जानते हैं कि वो प्रेशर मेजरमेंट के लिए यूज़ होती है, बट जब काफ़ी स्मॉल प्रेशर डिफरेंस है वो आपको मेज़र करना है, तो उस वक्त हम कौन सा मटेरियल यूज़ करें मैनोमीटर्स के अंदर, तो उसका आंसर है अल्कोहल। उसका सही आंसर है अल्कोहल। आप सोचते होंगे कि मर्क्यूरी यूज़ होता है, यूजुअली आपने मर्क्यूरी मैनोमीटर्स देखे होंगे कि जो यू शेप के यूट्यूब वाले मैनोमीटर्स होते हैं कि जो हम कहते हैं यू शेप वाले। But alcohol is use in manometers because it provide the suitable meniscus for incline tube. कि जब आपको काफ़ी माइनट, काफ़ी लो प्रेशर डिफरेंस मेज़र करना है तो उसका मिनिस्कस भी प्रॉपर मिले आपको, इसलिए हम ये यूज़ करते हैं। इट्स डेंसिटी बीइंग लेस, अब देखो उसकी डेंसिटी भी काफ़ी लेस है, and can provide the longer length for pressure difference, thus more accuracy can be obtain.
कि इसको यूज़ करने से एक्यूरेसी आपको ज़्यादा मिलेगी। Alcohol has a very good manometric property. Alcohol की जो मैनोमेट्रिक प्रॉपर्टी है वो काफ़ी अच्छी होती है। And it has meniscus property, it has a meniscus property. Also it have a low vapour pressure and generally mercury, water and alcohol use as a manometric fluids. कि जो मैनोमीटर्स होते हैं, कि आपने शायद देखे होंगे कि जो यू शेप के स्पेशली मैनोमीटर्स होते हैं कि ऊपर ये उनका और नीचे ऐसे वो जो यू शेप वाला जो बनता है उसके अलग-अलग इनलेट होते हैं, आउटलेट्स वगैरह होते हैं। तो ये जो मैनोमीटर्स होते हैं कि जो हम स्पेशली यूज़ करते हैं प्रेशर मेज़रमेंट के लिए, तो उसके अंदर जो फ्लूइड होते हैं मर्क्यूरी भी यूज़ होता है, वाटर और अल्कोहल। बट जब आपको काफ़ी लो प्रेशर मेज़र करना है, लो प्रेशर डिफरेंस, तो उस वक्त अल्कोहल जो है उसको प्रीफर किया जाता है और उसके ये रीजंस कि ये जो उसके एडवांटेजेस है उसके कारण उसको हम प्रीफर करते हैं। Question number five, Reynolds number inversely proportional to pipe diameter, viscosity of fluid, velocity of fluid और डेंसिटी ऑफ फ्लूइड। तो ये क्वेश्चन आपको तब अच्छे से सॉल्व कर पाओगे कि जब आपको रेनॉल्ड्स नंबर का पता हो अच्छे से फार्मूला, कि एरी इज इक्वल टू जो उसका फार्मूला था वो समझो कि आपको याद होगा, तो ये क्वेश्चन आप काफ़ी फास्ट सॉल्व कर लोगे और उसका सही आंसर है option number B, viscosity of fluids. तो यहाँ पे बात है इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू, तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू देखिए आप, तो विस्कोसिटी ऑफ फ्लूइड इनवर्सली है, तो विद डेंसिटी तो ये है डायरेक्टली, वेलोसिटी भी डायरेक्टली है, डायमीटर भी डायरेक्टली है, आप देख सकते हैं कि जो ऊपर की ओर है, बट विस्कोसिटी ऑफ फ्लूइड्स देखिए आप तो वो नीचे की ओर है, तो वो कहा जाएगा इनवर्सली। तो प्रोपोर्शनल टू हम देखेंगे तो डेंसिटी डायरेक्टली है, वेलोसिटी भी डायरेक्टली है, डायमीटर ऑफ पाइप भी डायरेक्टली है, बट उसकी विस्कोसिटी इनवर्सली है। तो ये है रेनॉल्ड्स नंबर की जो, अ, टाइप ऑफ फ्लो होता है फ्लूइड्स के, उसके लिए हम खास प्रेफर करते हैं कि लेमिनार है तो लेस देन 2000, अनस्टेबल है तो 2000 के चार से हज़ार के बीच में, टर्बुलेंट है तो ग्रेटर देन 4000।
और ये एक आपको बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी। यहाँ पे एक ऐसा पॉइंट है कि जो आपके लिए एग्जाम में काफ़ी मोस्ट आईएमपी बन सकता है कि जो मैंने अभी येलो हाईलाइट किया कि रेनॉल्ड्स नंबर इज डायमेंशनलेस, कि इसका कोई यूनिट नहीं है। There is no unit of Reynolds number. Reynolds number is completely dimensionless, means there is no unit और it is a unitless, it is a unitless. तो ये खास आपको अच्छे से याद रखना है point about the Reynolds number. तो ये है उसके important pin point of this MCQ. आगे सॉल्व करते हैं question number 6। Flow of fluid is flowing in a parallel straight line, this is known as turbulent flow, streamline, critical और ऑल ऑफ द अबव। तो क्वेश्चन ये है कि flow of fluid is flowing in parallel straight line, parallel इस तरह से पैरेलली स्ट्रेट लाइन में फ्लो हो रहा है इस तरह से, तो ये फ्लो कौन सा कहा जाएगा? तो उसका सही आंसर है option number B, streamline flow. तो स्ट्रीमलाइन फ्लो की जिसको हम लेमिनार फ्लो भी कहते हैं, in fluid dynamics laminar flow और streamline flow both are the same. कि यहाँ पे देखिए लेमिनार फ्लो या फिर स्ट्रीमलाइन फ्लो की पैरेलल लाइन से उसकी कंप्लीटली पैरेलल लाइंस आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये पैरेलल लाइंस के कारण उसकी एक अलग से कैरेक्टरिस्टिक्स, अ, प्रोड्यूस होती है। तो in fluid dynamics, uh, laminar flow और streamline flow occurs when a fluid flow in a parallel layers. उसके जो लेयर्स बनते हैं वो parallel with no disruption between the layer. Layers के बीच में कोई डिसरप्शंस नहीं है, कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, अच्छे से वो फ्लो हो रहा है। और उससे completely reverse, uh, opposite turbulent flow की उसके अंदर कोई लेयर्स ही नहीं है। तो at low velocities the fluid tends to flow without lateral mixing and adjacent layer slide past one another line like the playing cards. तो ये कब पॉसिबल होता है कि जब वेलोसिटी लो होती है, तो लो वेलोसिटी पे आपको मिलता है लेमिनार या फिर टर्बुलेंट फ्लो, बट जब वेलोसिटी इंक्रीज होगी कैरेक्टरिस्टिक डायमेंशन उसके इंक्रीज हो गए, डेंसिटी इंक्रीज होगी और विस्कोसिटी डाउन होगी, तो उस वक्त आपको टर्बुलेंट फ्लो मिलेगा और उस वक्त रेनॉल्ड्स नंबर की वैल्यू भी आपको काफ़ी हाई मिलेगी कि जो हमने ये चार्ट देखा था उसके अकॉर्डिंग आप देखिए कि टर्बुलेंट फ्लो के वक्त आर ई की जो वैल्यू होती है वो ग्रेटर देन 4000 होती है। तो यही रीज़न है कि उसके अंदर पैरेलल लाइंस हमें देखने को नहीं मिलती, बिकॉज जैसे जैसे वेलोसिटी इंक्रीज होती है, डेंसिटी और विस्कोसिटी डाउन होती है, तो ये वैल्यू बढ़ती है, बिकॉज विस्कोसिटी जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल की जो उसकी है डेंसिटी, वी की वेलोसिटी भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, डायमीटर पाइप का वो भी डायरेक्टली, बट जस्ट जो नीचे वाली वैल्यू विस्कोसिटी है उससे इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। Question number 7, gear pump is example of reciprocating pump, miscellaneous pump, rotary pump और लीनियर पंप। तो सही आंसर है रोटरी पंप। तो काफ़ी मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन, ये मोस्ट आईएमपी समझ लो, और आगे जो हम उसका एक्सप्लेनेशन देखेंगे वो भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो समझिए, तो gear pump is an example of rotary pump. Example of rotary positive displacement pump, two rotor form like gear handle the pumping media. कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जैसे ये गियर है इस तरह से, कि जैसे साइकिल के अंदर भी आपने ऐसे गियर देखे होंगे, व्हीकल्स के अंदर भी ऐसे होते हैं। तो जो रोटरी मूवमेंट करते हैं, रोटरी टाइप के जो हम पंप्स कहते हैं, तो गियर पंप है, स्क्रू पंप है एंड रोटरी वैन, ये त्रन, ये तीन रोटरी टाइप के पंप के एग्जाम्पल है। रेसिप्रोकेटिंग में देखें तो plunger, piston, diaphragm and circumferential piston, तो ये एग्जाम्पल बनते हैं रेसिप्रोकेटिंग टाइप के पंप के। और तीसरा लीनियर टाइप की जो rope pump and chain pump. तो ये टेबल आपके लिए होगा most IMP, most IMP priority base पे उसको अच्छे से तैयार करिए। Gear pumps are cheap because the synchronization of rotor are done inside the product chamber. काफ़ी चीप होते हैं सभी के कंपेयर में, तो ये भी पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। Question number 8, in HPLC pump which one of the type, which type of pump is use, piston, plunger, turbine और वॉल्यूट। तो इसका सही आंसर है पिस्टन टाइप के।
तो HPLC high performance liquid chromatography जिसको हम कहते हैं एचपीएलसी। तो एचपीएलसी में भी जो सॉल्वेंट है उसको पंप करके आगे एचपीएलसी कॉलम की ओर पहुंचाना होता है। तो उसके लिए एक स्पेशलाइज पंप्स यूज करते हैं और वो है piston pump. Piston pump in HPLC pumps have a reciprocating type dual piston design. Dual piston design type के ये reciprocating dual piston design type के पंप यूज होते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पिस्टन, तो ये वाली जो सिस्टम टाइप के जो पंप है वो यहाँ पे लगाए जाते हैं। फिर आ जाइए सैंपल इंजेक्टर है, एचपीएलसी कॉलम, आगे डिटेक्टर होता है, वेस्ट अलग से मिलता है और पीसी के ऊपर आपको एचपीएलसी की जो डेटा है वो डिटेक्टर आपको यहाँ पे स्क्रीन ऊपर डिटेक्ट करके डेटा देता है। तो वो क्रोमेटोग्राफी की टेक्निक है। तो HPLC pump generated pressure on the solvent so as pass through the dense column, कि जो अभी मैंने समझा ऐसे ही जो कॉलम में पंप के कारण जो प्रेशर जनरेट होता है उससे आगे पंप होता है material. Since the column particles are very small, the surface area is high and even separation is efficient, but the pressure required for the mobile phases flow is very high. That's why we use the this type of pump like piston pump use करते हैं कि जिससे प्रॉपर जो प्रेशर है जो चाहिए वो हम जनरेट कर सकें। तो ये जो पिस्टन पंप होते हैं वो प्रॉपर प्रेशर जनरेट कर सकते हैं, इसके लिए कारण हम उनको एचपीएलसी के अंदर यूज करते हैं। Question number nine, which of this instrument is suitable for measuring a minor pressure difference in fluid? Diaphragm pressure gauge, incline manometer, U tube, differential manometer और सिंपल मैनोमीटर। तो माइनर प्रेशर की जो काफ़ी लो प्रेशर ऐसे आपको मेंटेन करने हैं, तो उसका आंसर है इंक्लाइंड मैनोमीटर्स। तो मैं उसका डायग्राम आपको दिखाता हूँ। ऐसे जो मैनोमीटर्स जो होते हैं, ये वाला कि जो इंक्लाइंड मैनोमीटर है कि जो माइनर प्रेशर डिफरेंस को मेज़र करने में यूज़ किए जाते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह का ये जो मैनोमीटर है वो इंक्लाइंड मैनोमीटर कहा जाता है, suitable for measuring a minor pressure difference in a fluid और लो प्रेशर डिफरेंस।
माइनट या फिर काफ़ी लो प्रेशर होते हैं उसको मेज़र करने के लिए हम यूज़ करते हैं। Many applications require accurate measurement of low pressure such as drafts and very low differential primarily in air and gas installations. कि जब एयर और गैस के प्रॉपर इंस्टॉलेशंस करने होते हैं आपको, तो उस वक्त उनके जो प्रेशर आपको मेंटेन करने हैं उसको मेज़र करने हैं, तो उस वक्त हम ये वाले मैनोमीटर्स यूज़ करते हैं कि जो इंक्लाइन मैनोमीटर्स है। Question number 10, which relations explain the correct theory of Bernoulli's theorem? कि total energy at point A is equal to how much? तो ऑप्शंस दिए है pressure energy equal to pressure energy plus potential energy plus kinetic energy, pressure energy minus potential energy minus kinetic energy, pressure energy into potential energy into kinetic, और pressure energy minus potential energy divided by kinetic energy. तो उसका सही आंसर हम देखें कि जो कौन सा रिलेशनशिप करेक्ट एक्सप्लेनेशन देगा हमें बर्नौलीज थ्योरम का, तो ऑप्शन ए कि total energy at point A is equal to, कि पॉइंट ए पे जो एनर्जी होगी वो होगी equal to pressure energy, potential energy and kinetic energy. ये तीनों का जब हम समेशन करेंगे उतना ही रहेगा। तो energy per unit volume is equal to energy per unit volume after, तो बिफोर और आफ्टर जो एनर्जी तो हमें पता है कि law of conservation of energy के अकॉर्डिंग टू, अ, एनर्जी नई प्रोड्यूस भी नहीं होती, उनका, अ, लॉस भी नहीं होता, जस्ट उसका वन फॉर्म में से अनदर फॉर्म में ट्रांसफ़र होता है। तो सेम लाइक दैट ये देखिए pressure energy P one, kinetic energy और पोटेंशियल एनर्जी। तो पॉइंट ए पे ये है और समझो कि ये पॉइंट बी पे है, तो जस्ट, अ, थोड़ा बहुत चेंजेस चलो होगा, बट उनका जो समेशन जो रहेगा यही रहेगा कि pressure energy is equal to, uh, total, uh, energy at point A is equal to pressure energy plus kinetic energy plus potential energy, ये तीनों के जो समेशन जितना ही रहेगा। तो when the principle of the law of energy is applied to the flow of fluid in fluid, the resulting equation is called Bernoulli's theorem.
तो जब हम कोई कंसिडर करते हैं pump working under the isothermal condition, तो उसके जो पॉइंट्स ए एंड बी होते हैं, तो ये उसका स्टेटमेंट कि in the steady state the total energy per unit mass consist of pressure, kinetic and potential energies are constant. Constant रहते हैं मतलब कि उनका जो रिलेशनशिप है वो इक्वल टू होके तीनों के जो समेशंस के अकॉर्डिंग टू होगा। तो इसी के कारण जो हमारा आंसर है क्वेश्चन का ये फर्स्ट है कि total energy at point A is equal to pressure energy plus potential energy plus kinetic energy. So thank for watching. जरूर से वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड वैल्यूएबल कमेंट जरूर से करिए। तो like, comment, share and subscribe the channel PHARMAROCKS. Solve करिए ऐसे ही MCQs with proper solution explanation. Online test series के अंदर की जो अवेलेबल है PHARMAROCKS के ऐप ऊपर, सब्सक्रिप्शन चार्ज रहेगा जस्ट 100 ऑफ 1 ईयर, कि जहाँ पे आपको टेस्ट सीरीज GPAT, NIPER, DI, pharmacist के लिए, और प्राइस रहेगी सिर्फ 100 रुपीज़ ऑफ 1 ईयर, कि जो हो रहेगा सिर्फ 28 पैसा पर डे। तो MCQ का proper solution, explanation, result analysis सब मिलेगा। आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो गूगल प्ले स्टोर पर से डाउनलोड करिए, आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से, लिंक्स हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। फिर भी आपको क्वेरी हो तो ये नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020। So good luck and all the best.